Hello friends, WsCube Tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों आज हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं एक और नए प्रैक्टिकल टॉपिक को लेकर के। तो आज दोस्तों हम लोग यहाँ डिस्कस करें अपने चैप्टर नंबर फोर यानी कि working with tables in LibreOffice base. दोस्तों आपको अच्छे से पता होगा कि अभी हम लोग पहले एक और वीडियो देख चुके थे जिसमें हमने यहाँ पर बात करी थी कि कैसे हम लोग अपना जो है वो डेटाबेस क्रिएट करते हैं, डेटाबेस में कैसे हम लोग अपनी टेबल्स को क्रिएट करते हैं। ऐसे ही सारे फीचर्स दोस्तों मैं आज आपको यहाँ फिर बताने वाला हूँ कि हम लोग यहाँ पर टेबल्स कैसे क्रिएट करते हैं। पिछले वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आप यहाँ पर जो है वो विजार्ड के थ्रू अपनी टेबल क्रिएट कर सकते हैं, जबकि आज दोस्तों मैं यहाँ पर जो है वो आपकी डिजाइनिंग के थ्रू यहाँ पर आपको एक कह सकते हैं कि टेबल क्रिएट करके बताने वाला हूं। और इसके अलावा दोस्तों हम लोग जो टेबल क्रिएट करेंगे उसमें बहुत सारे अलग अलग ऑपरेशंस जो हैं वो हम लोग यहाँ परफॉर्म करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों इसके लिए मैं यहाँ स्टार्ट कर लेता हूँ अपना बेस, और मैं जब LibreOffice base स्टार्ट करूंगा तो आप यहाँ पर कोई भी डेटाबेस अगर आपने पहले बना रखा है तो आप उसको ओपन कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो यहाँ अपना एक नया डेटाबेस भी क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पर जो है, क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने यहाँ एक WsCube Tech नाम से एक डेटाबेस ऑलरेडी बना रखा है, तो दोस्तों मैं यहाँ क्या करने वाला हूँ, ओपन एंड एग्जिस्टिंग डेटाबेस इस बटन पे क्लिक करूंगा और वैसे वो वहां सेलेक्टेड था बट फिर भी दोस्तों मैं इसको सेलेक्ट करके यहाँ दिखाऊंगा आपको। तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर इस टेबल्स के अंदर हमने एक स्टूडेंट्स नाम की टेबल पहले बना रखी थी, तो वो आपको दिख रही होगी। दोस्तों ये स्टूडेंट्स नाम की जो टेबल है वो हमने क्रिएट करी थी यहाँ विजार्ड के थ्रू। अभी मैं एक आपको और टेबल यहाँ पर बनाने वाला हूँ आपके लिए, जो मैं बनाने वाला हूँ डिजाइन व्यू के थ्रू। तो दोस्तों जो भी आप यहाँ सेलेक्ट करते हैं, जैसे अगर आप टेबल सेलेक्ट कर रहे हैं तो टेबल यहाँ आपको जाके क्या करना है, create table in design view. Simple सा काम है दोस्तों, इसके ऊपर क्लिक करना है। आप देखेंगे यहाँ पर एक टेबल और क्रिएट होने वाली है जिसका नाम है अभी डिफॉल्ट टेबल वन, बाद में आप इसका नाम चाहें तो चेंज कर भी सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अलग अलग फील्ड्स हैं, आपको कौन कौन से फील्ड्स इसमें रखने हैं। सपोज दोस्तों मैं चाहता हूं स्टूडेंट्स की कुछ एंट्री कराऊं जिसमें उनके नेम और साथ में यहाँ उनके मार्क्स मैं लेना चाहता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं लूंगा एक तो रोल नंबर, ठीक है, आर एन ओ कर देता हूं मैं, आर एन ओ। इसके अलावा दोस्तों आपके पास आएगा फील्ड का टाइप। आप फील्ड का टाइप क्या रखना चाहते हैं, रोल नंबर किस टाइप का होगा। दोस्तों रोल नंबर जो है मैं यहाँ लेने वाला हूँ सपोज की इंटीजर, तो मैं यहाँ सेलेक्ट कर दूंगा इंटीजर, ठीक है। इसके बाद डिस्क्रिप्शन है, अगर आप कहीं कुछ लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, जैसे कि मैं ऐसे ही लिख देता हूँ रोल नंबर, ठीक है। आप कुछ भी लिखना चाहें लिख सकते हैं, आप इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। ये दो फील्ड आपको जो दोस्तों है फील्ड नेम और फील्ड टाइप, ये आपको बताना जरूरी है। डिस्क्रिप्शन आप चाहें तो लिखें, आप चाहें तो इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। इसी तरीके से रोल नंबर के बाद है मेरे पास यहाँ पर नेम। नेम जो है वो आपके पास किस टाइप का होगा, तो नेम है दोस्तों आपके पास टेक्स्ट वेरकेर, यानी कि आप यहाँ पर चाहें जितने कैरेक्टर वेरिएबल कैरेक्टर आप टाइप कर सकते हैं।
इसी तरीके से नेम के बाद मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ सपोज कि हिंदी को लेकर के। हिंदी जो है उसमें दोस्तों आप किस टाइप के मार्क्स एंटर करवाना चाह रहे हैं। आप चाहते हैं कि सिर्फ वो आपके पास इंटीजर टाइप के हो तो आप इंटीजर सेलेक्ट कर सकते हैं, और अगर आपको लगता है कि वैल्यू आपके पास पॉइंट्स में भी आ सकती है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं फ्लोट को भी। इसी टाइप से आप यहाँ ले सकते हैं हिंदी के बाद इंग्लिश ले लेता हूँ दोस्तों। इंग्लिश भी आपके पास सपोज की फ्लोट है। इसके बाद आपके पास मैथ्स है, मैथ्स भी आपके पास सपोज की फ्लोट है। इसी टाइप से साइंस भी आप ले सकते हैं और ये भी आपके पास हो जाएगा फ्लोट। बस आपको इतना ही डेटा लेना है। अगर आप कुछ और इन्फॉर्मेशन भी स्टोर करना चाहते हैं तो आप उसको भी कर सकते हैं। इसी टाइप से दोस्तों जब आप इस यहाँ पर जैसे आपने रोल नंबर वाली रो को सेलेक्ट करेंगे और अगर आप राइट क्लिक करेंगे तो इसमें वैसे तो बहुत सारे ऑप्शन है, cut, copy, delete, delete row, insert row, ऐसे ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप यहाँ पर प्राइमरी की इसको सेट जरूर करना, प्राइमरी की। जब दोस्तों आप इसको प्राइमरी की करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर छोटा सा आपको दिख रहा होगा एक की बनी आ चुकी है, एक चाबी बनी हुआ आ चुकी है। तो ये जो की है इसका मतलब ये एक प्राइमरी की आपके पास। इसी टाइप से अगर आपको लगता है दोस्तों कोई और फील्ड आपको ऐड करना है तो आप वहां पर राइट क्लिक कर सकते हैं, इंसर्ट रो, जिससे वहां एक रो इंसर्ट हो जाएगी और यहाँ आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि सपोज मैं एसएसटी लिख देता हूँ, ठीक है, और एसएसटी के जो मार्क्स है सपोज वो भी दोस्तों आपके पास फ्लोट ही होंगे। तो आप यहाँ पर जो है जब आप टेबल क्रिएट करें इसके अंदर आप एक फील्ड भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको लगता है दोस्तों आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके इसको चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं, कट या कॉपी भी आप यहाँ कर सकते हैं। तो बेसिक सी चीज़ है, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। आप यहाँ पर जो है आप एक टेबल क्रिएट करें और टेबल के अंदर आपने यहाँ कुछ फील्ड्स बताए और फील्ड्स के साथ आपने यहाँ पर बहुत सारे टाइप देख रखे हैं, तो वो टाइप अपने यहाँ पर इसको स्पेसिफाई किया है। आई थिंक दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होंगी। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो एंट्री रिक्वायर्ड यस नो आप ये बता सकते हैं। रोल नंबर अगर आप देखेंगे यहाँ पर आप ऑटो वैल्यू या कुछ रखना चाहते हैं, लेंथ वगैरह, वो सब आप चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से ना मैंने क्या कर दिया, यहाँ पर एक टेबल जो है वो क्रिएट कर दिया। बस मुझे क्या करना है, अपनी इस टेबल को एक बार सेव करना है। इस टेबल का बाय डिफॉल्ट नाम क्या था दोस्तों, टेबल वन। आप जो भी नाम रखना चाहें रख सकते हैं। मैं नाम रख देता हूँ, इसका नाम है अपने पास मार्क्स, ठीक है, मैं इसको मार्क्स रख देता हूँ और इसके बाद इसको कर दूंगा ओके। तो दोस्तों WsCube Tech में अभी एक टेबल बनी हुई थी जिसका नाम था स्टूडेंट्स। अब मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ दोस्तों, मार्क्स नाम की एक और टेबल बना रहा हूँ और उसके अंदर मैं कुछ वैल्यूज को यहाँ स्टोर करने वाला हूँ। तो इस तरीके से अपनी टेबल यहाँ क्रिएट हो चुकी है। आप चाहें तो इसको यहाँ पर इसको क्लोज भी कर सकते हैं। आप देखेंगे आपके पास एक स्टूडेंट्स नाम की टेबल थी और अभी आपके पास बन चुकी है मार्क्स नाम की टेबल। एंट्री करना चाहते हैं दोस्तों, सिंपल है, डबल क्लिक कर दीजिए, आपके सामने टेबल बनी आ चुकी है। आप यहाँ लिख सकते हैं वन।
जो भी रोल नंबर आप डालना चाहते हैं। नेम में दोस्तों मैं लिख देता हूँ यहाँ पर कुछ भी नाम, जैसे कि सपोज ए से शुरू कर देता हूँ, अमन आ जाएगा। अमन के कुछ नंबर है अपने पास, इस टाइप से अपने पास कुछ नंबर आए हैं। रोल नंबर दोस्तों टू है जिसका नाम है अपने पास सपोज अजय है, और ये अजय के कुछ इस टाइप के नंबर मैंने डाल दिए हैं। रोल नंबर थ्री है दोस्तों, उसका नाम है सपोज सपोज कि अरविंद है, और अरविंद के दोस्तों मैंने यहाँ पर ऐसे ही कहीं कुछ मार्क्स जो है वो एंटर कर दिए। रोल नंबर फोर डाल देता हूँ, इसी टाइप से यहाँ पर नाम डाल देता हूँ सपोज कि आनंद, ठीक है, तो मैं नाम डाल देता हूँ आनंद, और आनंद के दोस्तों यहाँ पर मैंने कुछ मार्क्स यहाँ इस तरीके से एंटर कर दिए हैं। आई थिंक आप यहाँ पर इस टाइप से बहुत सारी एंट्रीज चाहें तो कर भी सकते हैं। इसी टाइप से मैं एक और काम करता हूँ, कुछ और चीज़ें बता देता हूँ, जैसे कि फाइव, यहाँ पर दोस्तों मैं कुछ नाम ले लेता हूँ, जैसे कि सपोज दिनेश, ठीक है, और मैं एक्चुअल में यहाँ आपको सॉर्टिंग भी अभी इसके ऊपर अप्लाई करके दिखाऊंगा। इसके लिए मैं ऐसे कुछ जिगजैग कर देता हूँ नेम। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो है अपने पास उसका नाम है सपोज कि तुषार, तुषार के ऐसे कहीं कुछ अपने पास नंबर आए हैं। इसी टाइप से सेवेंथ पे मैं ले लेता हूँ यहाँ पर सपोज कि भावेश, ठीक है, और भावेश के ऐसे मैं कुछ एंट्री यहाँ पर कर देता हूँ इस टाइप से, ठीक है। तो मेरे पास कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनकी मैंने एंट्री करी है। जैसे ही दोस्तों आप इसके बाद नेक्स्ट वाली रो में आएंगे आपका डेटा ऑटोमेटिक सेव हो चुका होगा, ठीक है। आप चाहें तो इसको दोस्तों बंद कर सकते हैं, आपको वापस देखना चाहते हैं आप इसको वापस मार्क्स पे जाएंगे, आप देखेंगे आपका डेटा ये रहा जैसे आपने इसको रखा था। इन केस दोस्तों आपको कभी लगता है आप यहाँ इस पर्टिकुलर रो को सेलेक्ट कर सकते हैं, इसको ए टू जेड करना चाहें ए टू जेड कर सकते हैं, या जेड टू ए करना चाहें तो जेड टू ए भी कर सकते हैं। आप देखेंगे दोस्तों इन सभी के मार्क्स बराबर चेंज हो रहे हैं। जैसे आनंद के यहाँ 98 है लास्ट में, अगर आप दोस्तों यहाँ पर जाकर के देखेंगे तो ये 98 आनंद के साथ साथ यहाँ पर पूरी जो रो है वो भी साथ में चेंज हो चुकी है, उनके रोल नंबर भी साथ में चेंज हो चुके हैं। तो जिस फील्ड के ऊपर आप दोस्तों यहाँ पर सेलेक्ट करके सॉर्टिंग करना चाहें आप सॉर्टिंग कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप कहीं किसी के अंदर एंट्री करना चाहते हैं तो दोस्तों डबल क्लिक कर दीजिए और उस सेल के अंदर आप सीधे एंट्री भी कर सकते हैं, या किसी सेल को सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसा आपको सही लग जाए दोस्तों आप वहां पर ऐसे ही एंट्री कुछ कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर चाहते हैं इसके अंदर एक और नया कुछ ऐड करना है रिकॉर्ड, तो आप सिंपल सा है दोस्तों लास्ट में जाके जैसे सेवन तक की एंट्री हो चुकी है आप एट्थ की एंट्री कर सकते हैं। आपको लगता है कि आपके पास ये जो कॉलम्स हैं दोस्तों इस पर राइट क्लिक कर देंगे तो कॉलम का फॉर्मेट चेंज करना चाहते हैं, इसकी विड्थ चेंज करना चाहते हैं, इस कॉलम को अगर आप हाइड करना चाहते हैं तो आप वो भी यहाँ पर कर सकते हैं। अच्छा, विड्थ आप यहाँ पर मेंशन भी कर सकते हैं। अब इसने ऑटोमेटिक ले रखा है, मतलब जितना इसका कंटेंट है उसके अकॉर्डिंग। आप देख सकते हैं नेम जो है आपने थोड़ा सा बड़ा रख रखा है एसएसटी से, तो इसलिए ये थोड़ा सा ज़्यादा उसकी विड्थ ज़्यादा है, तो ये ऑटोमेटिकली उसको अरेंज भी कर रहा है।
इसी टाइप से अगर आपको लगता है आप इसमें से कुछ पर्टिकुलर रिकॉर्ड्स को राइट क्लिक करके आप यहाँ से उसको डिलीट करना चाहते हैं, पूरी रो डिलीट हो जाएगी। दोस्तों टेबल का फॉर्मेट बदलना चाहते हैं, रो की हाइट चेंज करना चाहते हैं या फिर इस रिकॉर्ड की आप कॉपी करना चाहते हैं, कॉपी भी कर सकते हैं। देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ दोस्तों, जैसे आपको अच्छे से पता भी है कि जो रोल नंबर है वो अपन ने क्या बनाए थे यहाँ प्राइमरी की। अब देखिए मैं यहाँ पर एक रोल नंबर लिख रहा हूँ टू, जो ऑलरेडी अजय का भी है, ठीक है। मैं यहाँ पर जाके नाम लिख देता हूँ सपोज की राहुल, और राहुल की दोस्तों मैं एंट्री करता हूँ। आप अच्छे से जानते हैं दोस्तों ये रिकॉर्ड ऑलरेडी अवेलेबल है, इसलिए क्या बोल रहा है यहाँ कहीं कुछ इश्यूज क्रिएट करके दे रहा है, error inserting the new record, ठीक है। क्या एरर है वो मैं आपको बता चुका हूँ कि ये वैल्यू ऑलरेडी वहां पर अवेलेबल है, डुप्लीकेट वैल्यू आपके पास जा रही है तो डुप्लीकेट वैल्यू को ये लेने ही नहीं देगा, ठीक है। इसलिए आपको यहाँ पर इसको चेंज करना पड़ेगा, आप इसको एट कर दीजिए, जो अभी तक वैल्यू नहीं बनी है तो वो उसको फिर ले लेगा। तो इस तरीके से अब ये आपके पास वैलिड है और डेटा आपका इंसर्ट इसने साथ में कर दिया है। जैसे आप एक रो से दूसरी रो में जाते हैं दोस्तों, पिछला काम यहाँ ऑटोमेटिक सेव होता रहता है। तो आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा कि कैसे हम लोग यहाँ पर जो है वो डेटा को सॉर्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से अगर आपको कोई रिकॉर्ड को या पर्टिकुलर जो आपका कोई रिकॉर्ड है, जैसे ये है, आप इसको कट करना चाहते हैं, कॉपी करना चाहते हैं, पेस्ट करना चाहते हैं, आप वो कर सकते हैं। रिकॉर्ड को डिलीट करना चाहते हैं आप वो कर सकते हैं, फॉर्मेट चेंज करना चाहें वो भी आप कर सकते हैं। सारी चीज़ें मैं आपको अभी भी जस्ट यहाँ पर बता चुका हूँ। तो इसमें ऐसा कुछ है नहीं जो दोस्तों कि आपको नहीं समझ में आया होगा। आई थिंक सारी चीज़ें बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो चुकी होगी। तो आज हम लोग यहाँ पर इतना ही देख रहे हैं कि कैसे आपने यहाँ मार्क्स नाम के टेबल को क्रिएट किया है और कैसे हम लोग इसके अंदर जो है वो वैल्यूज स्टोर कर रहे हैं। दोस्तों अगर आप यहाँ पर इस टेबल को सपोज आपने इसको क्लोज कर रखा है इस डेटाबेस को, ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्या कर लेता हूँ, यहाँ एग्जिट कर लेता हूँ या क्लोज करना चाहते हैं आप क्लोज कर लेते हैं इस डेटाबेस को, सपोज ये सेव करके। तो आप नेक्स्ट टाइम अगर वापस इसको ओपन करेंगे, ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, जैसे ही आप सपोज बेस में आएंगे, बेस डेटाबेस में, ये फिर से आपको वही कहेगा, आपको यहाँ से फिर से क्या करना होगा, उस डेटाबेस को सेलेक्ट करना होगा जो लास्ट अपन ने देखा था, ठीक है, डब्ल्यू एस क्यूब टेक, और उसके बाद आप फिनिश कर देंगे, आपका वो डेटाबेस फिर से ओपन हो जाएगा और टेबल्स जो आपने दो बनाई थी वो आपको यहाँ पर दिख जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने आपको आज यहाँ पर बताया है कि आखिर हम लोग किस तरीके से अपना डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं, डेटाबेस में कैसे हम लोग टेबल बना सकते हैं यूजिंग डिज़ाइन व्यू, कैसे हम लोग दोस्तों अपनी टेबल का फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं, कैसे हम लोग उसमें प्राइमरी की को सेट कर सकते हैं, उनकी फील्ड्स को हम लोग कैसे सेट कर सकते हैं। इसी टाइप से हम लोग रिकॉर्ड को चाहते हैं डिलीट करना या हम लोग एक नया रिकॉर्ड और ऐड करना चाहते हैं, इसी टाइप से आप बहुत सारी चीज़ें आज आपने देखी लाइक सॉर्टिंग वगैरह बहुत सारी चीज़ें। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखते हैं, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में जिसमें मैं आपको और भी बहुत सारे टॉपिक्स बताने वाला हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.